Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे Amazing Kitchen tips लेके आई हूँ जो आपका काम आसान करेगा और साथ ही में आपका वक्त भी बचाएगा। फ्रेंड्स, अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और हो सके तो शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ। तो चलिए लेट्स स्टार्ट. चलिए फ्रेंड्स, टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी चटनी को कैसे आप लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। चटनी जैसे आप रखते हैं फ्रिज में तो ये दो से तीन दिन में थोड़ी सी काली पड़ जाती है, फिर उसका टेस्ट भी चेंज हो जाता है और कलर भी। तो आज मैं आपको जो ट्रिक बताऊंगी उससे चटनी दो से ढाई महीने तक एकदम फ्रेश रहेगी फ्रेंड्स। तो चटनी की रेसिपीज़ भी बहुत सारे मैंने आपके साथ शेयर करी है, या आपकी जो पसंद की चटनी है आप वो बना लें। इस तरह से मैंने यहाँ नॉर्मल चटनी बना ली है धनिया पुदीना डाल के। तो देखिए चटनी को पीस लिया है, बहुत ही कम पानी इसमें डाला है फ्रेंड्स मैंने चटनी पीसने के टाइम पे, एकदम गाढ़ी गाढ़ी चटनी रेडी है। चलिए इसका स्टोर करने के लिए मैं यहाँ आइस ट्रे ले रही हूँ और इस तरह से आप चम्मच की हेल्प से चटनी इसमें डाल दीजिए। समझ ही गए होंगे हम इसके क्यूब्स बनाने वाले हैं, चटनी के क्यूब्स बनाने वाले हैं। इस तरह से आप डाल लें आइस ट्रे में और इसे थोड़ा सा टैप कर ले ताकि इसमें एयर बबल्स हो वो निकल जाए। और बस आपको क्या करना है, इसको रख देना है फ्रीजर सेक्शन में जब तक कि ये सेट ना हो जाए। तो तीन से चार घंटे लग जाते हैं फ्रेंड्स। चलिए मैं इसे रख देती हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मेरी चटनी के जो क्यूब्स है वो रेडी है और बढ़िया दिख रहे हैं एकदम। चलिए इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ मैं। तो ये देखिए, आप चम्मच की हेल्प से भी इसे निकाल सकते हैं फ्रेंड्स। ये जो चटनी है आप बोलोगे इसका स्वाद चेंज हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे ही आपके क्यूब्स फॉर्म हो जाए उसे निकाल लीजिए आप, और ना ही इसका कलर चेंज होगा ना ही इसका स्वाद चेंज होगा। ये फ्रेश रहेंगे दो से ढाई महीने तक के लिए। तो ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। आपके पास जब टाइम हो तब आप ये कर सकते हैं, या कभी एक्सेस चटनी बना दी तो इस तरह से आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। इसको आप स्टोर करें एक जिप लॉक बैग में। मैं हमेशा बोलती हूँ इस तरह के बैग्स आप फेंके नहीं, इसमें से हवा निकाल लें और इसको अच्छी तरह से आप पैक कर लें। ये देखिए जैसे मैं वीडियो में बता रही हूँ, और इसे आप फ्रीज़र में स्टोर करिए। जब भी आपको खाना है तब आप दो से तीन क्यूब निकाल सकते हैं। पाँच मिनट के अंदर ये रूम टेम्परेचर पे भी आ जाते हैं और हमारी चटनी रेडी हो जाती है। कैसी लगी टिप कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप आपको बहुत पसंद आएगी। तो ये बड़े चाकू को लेकर है जो बहुत ज़्यादा पॉइंटी होते हैं और कई बार हमें लग भी जाते हैं, तो इसको आप स्टोर कैसे करें। तो इसके लिए आप टिश्यू पेपर का एम्प्टी रोल ले लें, इस टाइप के रोल जो होते हैं वो ले लें, और आपको क्या करना है, हथेली के हेल्प से इसे इस तरह से दबा देना है। ये देखिए बहुत ही क्विक ये डीआईवाई मैं आपको बता रही हूँ एक, जिससे आपके चाकू भी सेफ रहेंगे और आपको भी लगेगी नहीं। तो आप चाहे तो इसको बीच में ऐसे काट करके छोटा कर सकते हैं चाकू की साइज़ का, मैं ऐसा नहीं करूँगी।
फिर एक साइड आपको इस तरह से स्टेपल पिन कर लेना है, चार से पाँच आप स्टेपल पिन इस तरह से कर दीजिए तो एक पॉकेट बन गया और इसमें आपको चाकू को रख देना है। इसमें मैं तीन से चार चाकू रख सकती हूँ आराम से। तो इस तरह से अगर आप रखते हैं तो ना ही आपको हाथों में लगता है और ना ही ये खराब होता है। कैसे लगी टिप कमेंट करें। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप भी आपको बहुत पसंद आएगी। तो स्टील के कुकर को डिप क्लीन करने को लेकर है फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने वॉश किया हुआ है और बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, बट इसमें बहुत ज़्यादा दाग दिख रहे हैं, हार्ड वाटर स्टेन्स जमा हो जाते हैं अगर आप इसे लगातार यूज़ करते हैं और रोज़ रोज़ हम डिप क्लीन भी नहीं कर पाते। तो 10 से 15 दिन में आप ये वाला जो मैं टिप बताऊंगी वो आप करिए। बहुत ही बेसिक चीज़ों से आज बताऊंगी। तो सबसे पहले आपको आधा चम्मच नमक ले लेना है, हंड्रेड परसेंट आपके घर पे होगा। साथ ही में थोड़ा सा टूथपेस्ट, कोई भी टूथपेस्ट आप यूज़ करते हो वो ले लें और स्क्रबर की हेल्प से इसे इस तरह से फैला दें। ये देखिए जो नमक है फ्रेंड्स वो स्क्रबिंग का काम करता है और जो दाग धब्बे हैं, जो इसमें बैक्टीरिया है वो सबको भी ख़त्म कर देता है। तो इस तरह से कर ले आप, इसको अच्छी तरह से रब कर ले। टूथपेस्ट है तो फ्रेंड्स थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा इस तरह से करने से, तो आप थोड़े टाइम के बाद इसको इस तरह से घिस लें और इसके बाद अब हम थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर लेंगे। ये देखिए ये जो ट्रिप है इंस्टेंट रिजल्ट देता है फ्रेंड्स, बट आपका जो बर्तन है बहुत ज़्यादा गंदा है तो आप 10 से 15 मिनट लगे रहने दें और उसके बाद आप साफ़ करें। ये कुकर को बाहर से भी आप साफ़ कर सकते हैं। इसी ट्रिक से मैं अभी आपको बाहर नहीं करके दिखा रही हूँ ताकि मैं आपको डिफरेंस बता सकूँ। चलिए मैं इसे वॉश कर लेती हूँ। घिस लिया है मैंने इस तरह से और मैं कभी भी फेक वीडियो नहीं लेके आती हूँ आपके लिए कि कुछ लगा दिया और जानबूझ के मैं इसको वॉश करके बताती हूँ, ऐसे नहीं है। मैं यूज़ करती हूँ, मैं एक नॉर्मल हाउस वाइफ हूँ फ्रेंड्स। तो ये जो दिक्कतें हैं जो मैं फेस करती हूँ उसी के लिए मैं आपके लिए टिप लेके आती हूँ। तो इस तरह से देखिए मैंने वॉश कर लिया है, आप देख सकते हैं अंदर जो थोड़े वाइट वाइट दाग थे वो सब निकल गए हैं और बाहर आप देख सकते हैं इसका हाल। तो बाहर भी आप सेम टिप फॉलो कर सकते हैं। कैसी लगी आपको ये टिप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए फ्रेंड्स अगली टिप देख लेते हैं। तो यहाँ मैं हरे मूंग ले लिए हैं फ्रेंड्स, इसके मैं sprouts करके बताऊंगी आपको बहुत ही इजी तरीके से। तो सबसे पहले तो इसको आपको सोक कर लेना है तीन से चार घंटे के लिए। जैसे मुझे कल सुबह के लिए चाहिए तो ये मैं दोपहर को कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो दोपहर को आप इस तरह से इसको सोक करके रख ले पानी में और इसे ढक लें और इसे रख लें। सोक हो चुके हैं फ्रेंड्स। अभी ये रात का टाइम है तो अब ये देखिए अच्छी तरह से सोक हो चुके हैं। इस तरह से दबाने से ये टूट भी रहे हैं, मैश हो रहे हैं। तो इस तरह के आपको मूंग चाहिए। इसे एटलीस्ट दो से तीन पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लें ताकि इसमें जो धूल मिट्टी हो, गंदगी हो, सब निकल जाए। मूंग मैंने वॉश कर लिए है फ्रेंड्स। अब मैं आज आपको ट्रिक बताऊंगी, बहुत ही आसान से ट्रिक है। एक बोल ले लें और इसमें इस तरह से पतला सा कोई भी कपड़ा ले लें, कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लें और जो मूंग है वो आप डाल लें, जितने आपको sprouts करने हैं उतने ले लें और इसकी एक पोटली बना लें। देखिए लोग आपको बताते हैं बार बार इसे खोलिए, तीन चार घंटे में पानी छिड़किए, ये सब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही इसमें आपको स्प्राउट मेकर की ज़रूरत है। इसी तरह से पोटली बना के आपको इसको बंद करके रख देना है।
ऐसी जगह पे जहाँ मॉइस्चर हो, यानी कि गर्माहट हो, जैसे मैं माइक्रोवेव में रख देती हूँ या गैस के ऊपर रख देती हूँ या जहाँ कंटेनर्स रखे होते हैं वहाँ अंदर रख देती हूँ। तो चलिए नेक्स्ट सुबह मिलते हैं। तो नेक्स्ट मॉर्निंग हो चुकी है, अब मुझे ब्रेकफास्ट बनाना है इसका और आप देख सकते हैं कि sprouts अच्छी तरह से बन गए हैं और ये देखिए साइड में से सब निकलना भी शुरू हो गए हैं। तो चलिए अब मैं खोल के बता देती हूँ आपको। मैंने इसको एक भी बार टच नहीं किया, रात को रख दिया था, डायरेक्टली सुबह ओपन कर रही हूँ फ्रेंड्स। और देखिए कितने बढ़िया ये sprouts बन के रेडी है। इस तरह से हल्के हाथ से इसमें से निकाल दीजिए ताकि sprouts टूटे नहीं। अच्छे खासे sprouts हो गए हैं। अगर आपको और ज़्यादा sprouts चाहिए तो आप और दो तीन घंटे के लिए रख सकते हैं, तो और लंबे sprouts मिल जाएंगे। बट मुझे ये ही अच्छे लगते हैं, इतने अच्छे लगते हैं और ये भरपूर होते हैं फ्रेंड्स प्रोटीन से। इसका नाश्ता सुबह सुबह अगर आपने कर लिया, आपको पूरे दिन कुछ और खाने की भी ज़रूरत नहीं है। इतने हेल्दी है ये sprouts. आपको sprouts की रेसिपी भी मैं आपको जल्द ही बताऊंगी मेरे टिप्स वाले वीडियो में। तो देखिए बढ़िया से sprouts बिना sprouts मेकर के या बिना बार बार पानी छिड़के ये बढ़िया से sprouts आपके बन गए हैं। कोई भी कॉटन का पतला कपड़ा ले लीजिए और इस तरह से कर लीजिए। कैसी लगी ये बढ़िया से टिप आपको कमेंट करके बताइएगा। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको आज की ये Amazing Kitchen tips? ठीक ही नहीं है यूज़फुल, उसके लिए कमेंट करिएगा और कोई भी टिप अगर आप यूज़ करते हैं तो वापस आके फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.